जी, मेरा नाम डॉक्टर असद फ़ारूक है और मैं चेयरमैन हूँ Department of Fibre and Textile Technology, University of Agriculture Faisalabad में। ये जो रिसर्च वर्क हमने कंडक्ट किया है, इसके दो रुख हैं, दो पहलू हैं। एक पहलू तो ये है कि पाकिस्तान में बनाना फाइबर जो है वो अबंडेंट फॉर्म में मौजूद है। पाकिस्तान में तकरीबन पैंतीस हज़ार हेक्टेयर पे जो है वो बनाना काश्त किया जाता है और बनाना का जो प्लांट होता है वो कुछ ऐसा होता है कि आप तीन साल में एक दफ़ा उसने फ्रूट देना है और उसके बाद वो नकारा है, तो हमको या उसको डीकम्पोज करने के लिए छोड़ना पड़ता है या उसको जलाना पड़ता है और दोनों सूरतों में वो एनवायरमेंटल हैजर्ड्स क्रिएट करता है। तो तस्वीर का दूसरा रुख ये है कि हम जो है वो हमारे पाकिस्तान में कोई भी पैकेजिंग नेचुरल फाइबर अवेलेबल नहीं है और हम बिलियंस ऑफ रुपीज़ का ज्यूट इंपोर्ट करते हैं अपनी वीट को प्रोक्योर करने के लिए और बैग्स बनाने के लिए। तो हमने जो रिसर्च वर्क किया है वो ये है कि हम किसी किस तरीके से बनाना फाइबर को ज्यूट का सब्सिट्यूट लेके आएँ ताकि पाकिस्तान में जो शॉपर बैग्स का मसला है, एनवायरमेंटल हैजर्ड्स का मसला है और ज्यूट या नेचुरल फाइबर मटेरियल ना होने का मसला है, उस मसले पर काबू पाया जा सके। तो अभी तक हमने जो काम किया है वो ये है कि हम हमने एक मशीन डेवलप की है जिसे हम डिकॉर्टिकेटर कहते हैं, जो कि प्लांट के, बनाना प्लांट के स्टेम के अंदर से फाइबर्स को डिकॉर्टिकेट करती है, निकालती है और फाइबर बाहर साफ़ सुथरे आते हैं। उसके बाद नेक्स्ट स्टेप में हम ये करते हैं कि आज तक इसको ज्यूट के सब्सिट्यूट पर यूज़ करने के लिए हमें फाइबर्स को सॉफ्ट करना ज़रूरी है, जो कि बनाना के फाइबर्स जब रॉ फॉर्म में होते हैं तो वो सॉफ्ट नहीं होते। तो हम उस पर मुख्तलिफ़ किस्म की केमिकल ट्रीटमेंट्स करते हैं और केमिकल ट्रीटमेंट्स करने के बाद हमने उसको ऐसा बना दिया है कि वो अब ज्यूट के साथ भी ब्लेंड हो सकता है और आप इसको कॉटन के साथ भी ब्लेंड कर सकते हैं। तो we are actually providing the substitute for jute and cotton in Pakistan. Fibre की एक बहुत बड़ी क्वालिटी है वो ये इसकी अब्जॉर्बेंसी है, यानी कि ये मॉइस्चर और पानी को बहुत अच्छे तरीके से अब्जॉर्ब करता है। तो इस प्रॉपर्टी को यूटिलाइज़ करने के लिए हम इसको कॉटन के साथ ब्लेंड करके सॉक्स में लेके जा रहे हैं ताकि इसकी जो अब्जॉर्बेंसी की प्रॉपर्टी है उसको बहुत अच्छे तरीके से यूटिलाइज़ किया जा सके।
मैं Mohammad Azeem Ashraf, lecturer in fibre textile technology department. Banana fibre को जब एक्सट्रैक्ट किया जाता है तो ये ड्राई होने के बाद हार्ड हो जाता है और इसकी स्टिफनेस को कम करने के लिए इसके ऊपर कुछ केमिकल ट्रीटमेंट की जाती हैं जिससे ये यार्न बनाने के काबिल हो जाता है। बनाना फाइबर की खासियत इसकी हाई वाटर एब्जॉर्बेंसी है, जिसकी वजह से इससे बनाए गए फैब्रिक्स काफ़ी कंफर्टेबल होते हैं।